नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जो हमने संविधान एडोप्ट किया है उसमें पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का प्रोविजन किया गया है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अनुसार एग्जीक्यूटिव यानी सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाती है लेजिस्लेचर के द्वारा, और लेजिस्लेचर को इलेक्ट किया जाता है इलेक्टोरेट के द्वारा एक निश्चित समय के बाद। जैसे एग्जाम्पल आपको दूं, हर पाँच साल बाद लोकसभा के इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं और जो सदस्य चुनते हैं, चुने जाते हैं, जिस पार्टी की या फिर कोलिशन की सबसे ज़्यादा सीट्स आती हैं उसकी सरकार बनती है। बट सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाती है पार्लियामेंट में। कैसे? देखो, पार्लियामेंट में जो लेजिस्लेचर हैं वो क्वेश्चन पूछते हैं सरकार से वेरियस टूल्स के माध्यम से। For example, question hour, adjournment motion, calling attention motion, half an hour discussion, motion of no confidence, questions of privilege, even budget को अप्रूवल भी पार्लियामेंट के द्वारा दिया जाता है यानी लेजिस्लेचर के द्वारा दिया जाता है। टैक्सेशन प्रपोजल को अप्रूवल भी पार्लियामेंट के द्वारा दिया जाता है। मतलब ये सारे क्या हैं, ये देखो टूल्स हैं ताकि सरकार जो कामकाज कर रही है सरकार से क्वेश्चन पूछे जा सके इन टूल्स के माध्यम से, सरकार की जवाबदेही तय की जा सके, पता लगाया जा सके सरकार कैसा काम कर रही है। हमारा फोकस इस आर्टिकल में सभी अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने वाले टूल्स पर नहीं है, एक टूल पर है जो कि है क्वेश्चन आवर। पार्लियामेंट में सरकार से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये भी एक माध्यम है सरकार की जवाबदेही तय करने का। क्वेश्चंस देखो तीन प्रकार के होते हैं, स्टार्ड क्वेश्चंस, अनस्टार्ड क्वेश्चंस और शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस। जो स्टार्ड क्वेश्चंस होते हैं उन पर स्टार लगा होता है और इनका ओरल आंसर देना पड़ता है। आंसर देने के बाद वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिसने क्वेश्चन पूछा है वो एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकता है। मतलब मिनिस्टर की तरफ से मान लीजिए आंसर दिया गया और उसमें से कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन निकल के आई तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिसने क्वेश्चन पूछा है वो फिर से एक और क्वेश्चन पूछ सकता है। दूसरे नंबर पे अनस्टार्ड क्वेश्चंस जो होते हैं इनका रिटन आंसर देना होता है, इस वजह से सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते रिटन आंसर मिलने के बाद। और तीसरे नंबर पे शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस, ये वो क्वेश्चंस होते हैं जिनको पूछने के लिए दस दिनों से कम दिनों का नोटिस दिया जाता है और इनका भी ओरल आंसर देना होता है। तो ये हमने क्वेश्चन आवर के बेसिक्स को डिस्कस किया। क्वेश्चन आवर की इंपॉर्टेंस देखो पार्लियामेंट के कामकाज में काफी ज्यादा है।
क्योंकि क्वेश्चन आवर में गवर्नमेंट की हर एक एक्टिविटी से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है, चाहे वो डोमेस्टिक एक्टिविटी हो या फिर फॉरेन एक्टिविटी हो। गवर्नमेंट को भी क्वेश्चन आवर के माध्यम से देश की जनता का पल्स पता लगता है, मतलब ग्राउंड पे क्या चल रहा है और जनता का मूड क्या है, ये जानने को मिलता है सरकार को क्वेश्चन आवर के माध्यम से। इसके साथ साथ जनता को भी बहुत सारा फायदा होता है। देखो, बहुत बार ऐसा हुआ है कि क्वेश्चन आवर में जो क्वेश्चंस सरकार से पूछे गए और जो आंसर्स मिले, उन आंसर्स के मिलने के बाद बहुत बड़ा स्कैंडल इमर्ज हुआ या फिर एक बहुत बड़ी डिबेट चल पड़ी क्वेश्चन आवर में जो सरकार की तरफ से आंसर्स दिए गए। मतलब जो आंसर सरकार की तरफ से दिए जाते हैं उनसे जो इंफॉर्मेशन निकल के आती है वो जनता के लिए भी बहुत काम की होती है, उससे डिबेट होती है, जनता को ऐसी इंफॉर्मेशन मिलती है जो कि उनकी हेल्प करती है सरकार के बारे में व्यू बनाने में कि सरकार कैसा कामकाज कर रही है। तो वो बाद में जब इलेक्शंस होते हैं वो बेहतर ढंग से अपना वोट कास्ट कर सकती हैं। देखो, पार्लियामेंट में जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं, मतलब दोनों हाउसेस के जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं वो बताते हैं क्वेश्चन आवर के लिए प्रोसीजर्स क्या होंगे, नोटिस पीरियड कितना देना अनिवार्य है, कौन से क्वेश्चंस को एडमिट किया जा सकता है, कौन से क्वेश्चंस को नहीं किया जा सकता, सारी डिटेल्स दोनों हाउसेस के रूल्स ऑफ प्रोसीजर में बताई गई हैं। देखो, आंसर्स में जो इंफॉर्मेशन दी जाती है मिनिस्टर्स के द्वारा, यानी जो आंसर्स दिए जाते हैं उसमें इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होनी चाहिए, क्योंकि पार्लियामेंट में इंफॉर्मेशन सरकार के द्वारा दी जा रही है तो उस इंफॉर्मेशन का सच होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। काफ़ी बार गलती निकल जाती है, बट मौका दिया जाता है मिनिस्टर्स को कि वो करेक्शन कर लें जो इंफॉर्मेशन उनके द्वारा प्रोवाइड की गई है। और देखो, वो क्वेश्चंस जिसमें रिटन आंसर्स देने पड़ते हैं, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स जिन्होंने क्वेश्चन पूछे हैं उनको आंसर्स की कॉपी उस दिन की प्रोसीडिंग स्टार्ट होने से पहले ही मिल जाती है। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन आवर के एडवांटेजेस डिस्कस किए। सरकार को भी फायदा होता है, उन्हें देश की पल्स के बारे में पता लगता है। अपोजिशन क्वेश्चन आवर के माध्यम से सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकते हैं जो कि उनका काम है, और जनता को भी एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मिलती है, पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन आती है, इससे डिबेट्स होती हैं, स्कैंडल्स बाहर आते हैं, करप्शन का पता लगता है। तो क्वेश्चन आवर की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। बट देखो, अब जो 14 सितंबर को मानसून सेशन स्टार्ट होगा, इसमें क्वेश्चन आवर का सेशन कंडक्ट नहीं होगा, ऐसा बोला गया है लोकसभा के स्पीकर और राज्यसभा की चेयरमैन के द्वारा।
आपके मन में आया होगा, ऐसा क्यों, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है तो इस सेशन को क्यों नहीं कंडक्ट किया जा रहा है? आर्गुमेंट दिया गया है कोविड नाइन्टीन की महामारी। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो जब बाकी बिल पर चर्चा हो सकती है तो फिर क्वेश्चन आवर के सेशन को कंडक्ट करने में क्या दिक्कत है? जब बाकी बिल्स पर चर्चा होगी तब भी तो स्टैंडर्ड प्रैक्टिसेस को फॉलो किया जाएगा ना, जैसे मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग। तो ये सारी जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिसेस हैं वो क्वेश्चन आवर में भी तो अपनाई जा सकती हैं, तो फिर क्वेश्चन आवर को क्यों अवॉइड किया जा रहा है? ये अपने आप में काफ़ी सीरियस क्वेश्चन है। वैसे देखो, जब इस इशू पर कंट्रोवर्सी जनरेट हुई तो ये क्लैरिफिकेशन दिया गया कि सिर्फ स्टार्ड क्वेश्चंस जिसमें ओरल आंसर्स देने की आवश्यकता होती है वो नहीं पूछे जा सकते, अनस्टार्ड क्वेश्चंस जिनमें रिटन आंसर देने की आवश्यकता होती है वो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। बट राइटर का ये कहना है, जब स्टार्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनमें ओरल आंसर्स देने की आवश्यकता होती है, इन स्टार्ड क्वेश्चंस के माध्यम से सरकार की इंटेंशंस के बारे में पता लगता है, किसी प्रकार के प्रोसीजरल लैकुना यानी प्रोसीजर में अगर कोई कमी है उसके बारे में पता लगता है, एलिज्ड जो इलीगैलिटी है उसके बारे में पता लगता है। इसलिए पूरी तरह से स्टार्ड क्वेश्चंस पर रोक लगाना आने वाले पार्लियामेंट्री सेशन में ये ठीक नहीं है। कोई सॉल्यूशन ढूंढा जा सकता था, जैसे जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछे जाते हैं स्टार्ड क्वेश्चन पूछने के बाद, उन सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस को रिटर्न क्वेश्चन के थ्रू पूछने की इजाज़त हो सकती थी और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन का आंसर्स भी रिटर्न में देने की इजाज़त हो सकती थी। ऐसा सॉल्यूशन निकाला जा सकता था, बट ऐसा कोई सॉल्यूशन नहीं निकाला गया। वैसे तो देखो, लोकसभा हो राज्यसभा हो, इनमें अंतिम जो वर्ड्स होते हैं राज्यसभा में चेयरमैन के होते हैं और लोकसभा में स्पीकर के होते हैं। बट काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि कंसेंसस यानी सहमति बनाने की कोशिश की जाती है मेंबर्स के बीच वेरियस मोशंस के माध्यम से। तो इस इशू पर भी क्या क्वेश्चन आंसर को अवॉइड करने की आवश्यकता है इस सेशन में, उस पर सहमति बनाई जा सकती थी। इससे जो हेल्दी ट्रेडिशन है, मतलब सकारात्मक जो परंपरा है हमारे पार्लियामेंट की, वो मजबूत ही होती। लास्ट में फाइनल वर्ड्स के तौर पे कहा जाता है राइटर के द्वारा, देखो जब कोई क्राइसिस आते हैं, चाहे वो सोशल क्राइसिस हो, इकोनॉमिक क्राइसिस हो या फिर पॉलिटिकल क्राइसिस हो, तो फंक्शनिंग डेमोक्रेसी का टेस्ट होता है कैसे इन क्राइसिस को टैकल किया जाए। वेरियस जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं डेमोक्रेसी में, उनके माध्यम से इन क्राइसिस को टैकल करने की कोशिश की जाती है। बट अवॉइड करना किसी इशू को, वो डेमोक्रेसी हेल्दी फंक्शनिंग के लिए ठीक नहीं है। क्वेश्चन आवर अगर इस सेशन में कंडक्ट होते हैं तो बल्कि पता लगता सरकार ने कैसा काम किया है इस महामारी से निपटने में, सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती, जनता को भी पता लगता कि सरकार ने कैसा काम किया है, कौन से स्टेप्स लिए हैं।
इस कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए। यही तो डेमोक्रेसी है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया क्वेश्चन आवर की इंपॉर्टेंस के बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में कुछ नए बदलावों के बारे में है। आप जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले तो देखो हम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बेसिक्स के बारे में बात करते हैं। कई बार देखो क्या होता है, किसी सीजन में बारिश कम हुई, किसी सीजन में ज़्यादा हो गई, कई बार क्रॉप्स को किसी प्रकार का कोई डिजीज़ लग जाता है। तो इन सब इवेंट्स के एवज में किसानों की फसलों का इंश्योरेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इंश्योरेंस नहीं होगा तो फसलों के बर्बाद होने की वजह से किसान या तो गरीबी रेखा के नीचे आ जाएंगे या फिर अगली फसल को नहीं उगा सकेंगे। तो मतलब क्रॉप्स का इंश्योरेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चलाई थी 2016 में। और ऐसा नहीं है कि इससे पहले क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम चलती नहीं थी, इससे पहले भी क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम्स थी, बट 2016 वाली जो ये स्कीम थी काफ़ी मायनों में अच्छी थी। सरकार के द्वारा कहा गया था कि हम बेहतर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे ये पता लगाने के लिए कि जो क्रॉप लॉस हुआ है उसका स्केल कितना है। फ्लैट रेट रखा गया प्रीमियम के तौर पे, दो परसेंट यूनिफॉर्म प्रीमियर प्रीमियम किसानों को देना था। खरीफ क्रॉप्स के लिए 1.5 परसेंट, रबी क्रॉप्स के लिए पाँच परसेंट प्रीमियम किसानों को देना था एनुअल कमर्शियल और हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के लिए, और बाकी का प्रीमियम सरकार को देना था इंश्योरेंस कंपनीज को सब्सिडी के तौर पर। अगर देखो हम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना स्कीम की इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो जैसा पहले हमने डिस्कस किया कि कवरेज पुरानी स्कीम्स की अपेक्षा कर ज़्यादा है। नेक्स्ट पॉइंट, इनिशियल ईयर्स में यानी जब से ये स्कीम इंप्लीमेंट होना स्टार्ट हुई 2016 के बाद से वेदर ठीक ठाक रहा, क्रॉप लॉस कम हुआ, इस वजह से क्लेम्स कम आए, तो इंश्योरेंस कंपनीज ने अच्छा खासा मुनाफा कमाया। लेकिन देखो बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी हो रहा था इस स्कीम का। जैसे कुछ पॉइंट्स अगर हम डिस्कस करें, क्रॉप लॉस कितना हुआ है इसके असेसमेंट में काफ़ी सारे गैप्स होते थे। जो अथॉरिटीज़ थी उनका सैंपल साइज काफ़ी छोटा होता था, जो बड़े स्केल पे लॉस का पता नहीं लगा सकता था। नेक्स्ट, पेमेंट में काफ़ी ज़्यादा डिले होता था। जैसे कुछ आंकड़े दिए गए हैं, खरीफ 2016 में जिन फार्मर्स का क्रॉप लॉस हुआ उनकी पेमेंट अप्रैल 2017 तक नहीं हुई। नेक्स्ट, प्रीमियम रेट काफ़ी ज़्यादा, ये भी एक शिकायत है किसानों की कि हम प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा देते हैं और बदले में हमें कोई सर्टिफिकेट नहीं मिलता। मतलब देखो, अगर आप डायरेक्टली इंश्योरेंस कंपनी से अपने क्रॉप का इंश्योरेंस करवाओगे तो इंश्योरेंस कंपनी वाले आपको कोई डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट तो देते हैं ना, बट किसान बोलते हैं हमने खास करके वो किसान जिन्होंने लोन लिया था और लोन से फसलों का जो प्रीमियम है, इंश्योरेंस के लिए जो प्रीमियम है वो काट लिया गया, वो किसान बोलते हैं कि प्रीमियम काट लिया गया है बट ना तो हमें कोई डॉक्यूमेंट मिला है, इंश्योरेंस कंपनीज हमें कोई जवाब नहीं देती, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कहाँ से हम अपने क्लेम का सेटलमेंट करें। मतलब कैपेसिटी जो है फार्मर्स के क्लेम्स को डिलीवर करने की बहुत ज़्यादा पुअर है और इंश्योरेंस कंपनीज ने तो देखो बहुत सारा पैसा कमाया है, कम से कम शुरुआती सालों में 2016 में 2017 में वेदर ठीक ठाक रहा, इतना ज़्यादा क्रॉप लॉस नहीं हुआ, तो इंश्योरेंस कंपनीज ने बहुत बेनिफिट कमाया। सबसे लास्ट में अवेयरनेस भी किसानों को नहीं थी इस स्कीम के बारे में, इस वजह से पुरानी स्कीम्स के अपेक्षाकृत कवरेज तो बढ़ा बट अभी भी इस स्कीम का कवरेज काफ़ी ज़्यादा कम है। कुल मिला के ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पुरानी फसल बीमा योजनाओं के कंपैरिजन में ज़्यादा फार्मर्स फ्रेंडली थी, बट देखो फिर भी बहुत ज़्यादा कमियां थी इस स्कीम में। एक तो ये स्कीम उन फार्मर्स के लिए तो मैंडेटरी थी जिन्होंने बैंकों से लोन लिया है, और वो फार्मर्स जिन्होंने बैंकों से लोन नहीं लिया है उनके लिए ये स्कीम मैंडेटरी नहीं थी। अब जिन्होंने लोन लिया है बैंकों से उनका तो पैसा अपने आप कट जाता था, उनका प्रीमियम अपने आप कट जाता था, इसलिए बैंकों से लोन लेने वाले किसानों में इस स्कीम का कवरेज ज़्यादा था और बाकी के किसानों में इस स्कीम का कवरेज कम था। नेक्स्ट पॉइंट, सेंट्रल सब्सिडी की कोई लिमिट नहीं थी, इस वजह से जो इंश्योरेंस कंपनीज थी उनके पास इंटरेस्ट कम होता था, मतलब वो कम इंटरेस्टेड होते थे इस स्कीम में इन्वॉल्व होने के लिए, क्योंकि उनको पता है सरकार सब्सिडी तो दे ही देगी। नेक्स्ट पॉइंट है हुज पेंडेंसी। काफ़ी बार देखो ऐसा होता था सरकारों को जो प्रीमियम देना होता था सब्सिडी के तौर पे इंश्योरेंस कंपनीज को, कई राज्य सरकारें इंश्योरेंस कंपनीज को प्रीमियम देने में बहुत ज़्यादा देर कर देती थी। इस वजह से मान लीजिए जिस राज्य सरकार ने प्रीमियम नहीं दिया इंश्योरेंस कंपनी को और अनफॉर्चुनेटली वहां पे बाढ़ आ गई, तो फिर किसानों का जो क्रॉप लॉस हुआ है उसका सेटलमेंट इंश्योरेंस कंपनीज वाले जल्दी से करते नहीं थे। वो बोलते थे हमें अभी तक तो प्रीमियम ही नहीं दिया राज्य सरकार ने, तो हम कैसे आपके क्लेम का सेटलमेंट करें। तो इन सब कमियों को देखते हुए सरकार अब कुछ चेंजेस लेके आई है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में। आप चेंजेस के बाद इस योजना को कह सकते हो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2.0। सबसे पहला चेंज तो देखो ये है, अब इस स्कीम को कंप्लीटली वॉलंटरी बना दिया गया है। पहले आपको याद होगा जो किसान लोन लेते थे उनके लिए तो ये स्कीम कंपलसरी थी और लोन ना लेने वाले किसानों के लिए ये स्कीम वॉलंटरी थी, बट अब सबके सारे किसानों के लिए ये स्कीम वॉलंटरी रहेगी, मैंडेटरी किसके लिए नहीं रहेगी। नेक्स्ट, पहले क्या होता था, सेंट्रल सब्सिडी पर कोई लिमिट नहीं थी, इस वजह से इंश्योरेंस कंपनीज ज़्यादा इंटरेस्ट लेती नहीं थी स्कीम की इंप्लीमेंटेशन में, क्योंकि उनको लगता था कि सेंट्रल गवर्नमेंट से सब्सिडी तो मिल ही जाएगी। नेक्स्ट, स्टेट्स को भी फ्लेक्सिबिलिटी अब दे दी गई है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2.0 में। अब स्टेट्स की भी मर्जी है वो इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं या फिर नहीं करना चाहते हैं, और अगर इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं कुछ दूसरा रिस्क कवर किसानों को देना चाहते हैं, जैसे लोकलाइज्ड कोई कैलमिटी है, मिड सीजन एडवर्सिटी है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस हैं, तो ये एक्स्ट्रा रिस्क कवर भी मैनी स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा दिए जा सकते हैं किसानों को। नेक्स्ट, अगर देखो जो स्टेट्स हैं वो अपना शेयर नहीं रिलीज करते हैं समय से पहले, तो फिर उन स्टेट गवर्नमेंट्स को मौका नहीं दिया जाएगा इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन में। एक निश्चित समय जो कि है 30 सितंबर रबी की फसल के लिए, 31 मार्च खरीफ के सीजन के लिए, इससे पहले किसानों को नहीं, स्टेट गवर्नमेंट्स को अपना शेयर देना है। इससे पहले अगर स्टेट गवर्नमेंट्स अपना शेयर नहीं देंगी इस स्कीम के इंप्लीमेंटेशन में, तो फिर उनको इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट, जैसा हमने पहले डिस्कस किया था कि फार्मर्स को अवेयरनेस कम है इस स्कीम के बारे में, तो अब जो इंश्योरेंस कंपनी है उनको देखो 0.5% ऑफ टोटल प्रीमियम जो उन्होंने कलेक्ट किया है वो खर्च करना होगा इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन एक्टिविटीज़ पर, ताकि किसानों को पता लगे कि ऐसी स्कीम चल रही है और उसके क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं। अब लास्ट में वे फॉरवर्ड में कहा जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस जनरेट की जाए, किसानों के बिहेवियर में बदलाव लाया जाए। और एक कमी ये थी जो हमने नहीं डिस्कस की थी, टीनेंट्स और शेयर क्रॉपर्स जो फार्मर्स होते हैं उनको कवर नहीं किया जाता, उनको भी कवर करना अनिवार्य है और जो बदलाव किए गए हैं वो टीनेंट्स और शेयर क्रॉपर्स को लाभ नहीं पहुंचाएंगे। नेक्स्ट, सभी इंपॉर्टेंट कवर्स, सभी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स कवर होनी चाहिए इस क्रॉप स्कीम के अंतर्गत, और किसानों को एंकरेज करना चाहिए कि वो मिक्स्ड फार्मिंग पर फोकस करें, डाइवर्सिटी ऑफ क्रॉप्स उगाएं। नेक्स्ट, जो लोकलाइज्ड डिजास्टर्स हैं जैसे वाइल्ड एनिमल्स ने फसलों को नुकसान पहुंचा दिया, आग लग गई, कोल्ड वेव्स, फ्रोस्ट, इन सबको भी कवर करना चाहिए। नेक्स्ट, पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस में अनफोर्सिन वेदर इवेंट्स आ गई, जैसे ओले आ गए, हेलस्टॉर्म्स आ गए, तो उनको भी कवर करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, फार्मर्स को इन्फॉर्म करना चाहिए क्रॉप इंश्योरेंस प्रीमियम को डिडक्ट करने से पहले, उनको प्रॉपर इंश्योरेंस पॉलिसी डॉक्यूमेंट देना जरूरी है, सारी डिटेल्स देना जरूरी है। क्रॉप की इंप्लीमेंटेशन में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस और फार्मर्स को भी इन्वॉल्व करना चाहिए इंप्लीमेंटेशन की सभी स्टेजेस पर। नेक्स्ट पॉइंट, इंश्योरेंस यूनिट को over the period of time reduce करो। एक इंश्योरेंस यूनिट विलेज लेवल से बड़ा नहीं होना चाहिए। लास्ट में पॉइंट ये है, स्मॉल फार्मर्स या फिर वुमेन फार्मर्स जो हैं, ऐसे ग्रुप्स को इंसेंटिवाइज किया जाए ताकि ये क्रॉप का इंश्योरेंस करवा सकें। तो ये हमने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की इंप्लीमेंटेशन के बारे में आर्टिकल डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.